नमस्कार दोस्तों, Sunil Share Guide चैनल में आपका स्वागत है और आज हम Fineotex chemical कंपनी का एनालिसिस करेंगे। यह एक स्पेशलिटी केमिकल्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जिसके chemical textile, home care, hygienic, mining, garments, water treatment, leather, construction, paint, agrochemical and adhesives में काम आते हैं। इस कंपनी के प्रोडक्ट तीन इंडस्ट्रीज में ज़्यादा यूज होते हैं, जिसमें फर्स्ट है टेक्सटाइल। यह 43,000 ton textile chemical and speciality chemicals का प्रोडक्शन करती है और यह 60 से ज़्यादा देशों को एक्सपोर्ट करती है। दूसरी इंडस्ट्री है ऑयल एंड गैस इंडस्ट्री, जिसमें इसके केमिकल ज़्यादा यूज़ होते हैं। थर्ड इंडस्ट्री है क्लीनिंग एंड हाइजीनिक इंडस्ट्री, जिसमें इसके सारे प्रोडक्ट यूज़ होते हैं। Fineotex केमिकल्स लिमिटेड का 52 वीक का हाई देखें तो 379 रुपी 05 पैसा है, जो कि उसने आज ही लगाया है। और आज की क्लोजिंग 12 सितंबर 22 की क्लोजिंग देखें तो 376 रुपीज़ 40 पैसा है। और इसकी इंडस्ट्री देखें तो स्पेशलिटी केमिकल्स है। इसकी फेस वैल्यू 2 रुपीज़ है, EPS इसकी 4 रुपीज़ 36 पैसा है। अब हम इसकी डिलीवरी पोजीशन भी देख लेते हैं। इसकी 12 सितंबर 22 को क्वांटिटी ट्रेड हुई थी 1,00,121 शेयर और डिलीवरी क्वांटिटी थी 38,797 शेयर और परसेंटेज में डिलीवरी देखें तो 38.75% है। अब हम Fineotex Chemical लिमिटेड का 30 जून 22 का शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देख लेते हैं। इंडियन प्रमोटर के पास होल्डिंग थी 64.94%। लास्ट क्वार्टर से कंपैरिजन करें तो 31 मार्च 22 को उनकी होल्डिंग थी 64.82%, तो वो उनकी बढ़कर 64.94% हो गई है। FII की होल्डिंग देखें 30 जून 22 को उनकी होल्डिंग थी 0.04%। लास्ट क्वार्टरों में देखें तो 31 दिसंबर 21 को उनकी होल्डिंग थी 0.60%, 31 मार्च 22 को उनकी होल्डिंग हो गई थी 0.25%, फिर 30 जून 22 को उनकी होल्डिंग हो गई थी 0.04%। आप देख सकते हैं हर क्वार्टर में FII ने अपनी होल्डिंग को सेल किया है। और अब जनरल पब्लिक की देखें तो 30 जून 22 को उनके पास होल्डिंग थी 26.23%। अब प्रमोटर के अलावा किसके पास कितनी होल्डिंग है यह भी देख लेते हैं। म्यूचुअल फंड के पास 5.35% है, FII के पास देखें तो 0.04% है और आशीष कलोचिया जी के पास देखें तो 21,42,534 शेयर हैं, जो कि 1.93% है। और सुरेश कुमार अग्रवाल जी के पास 15 लाख शेयर हैं, जो कि 1.35% है। अब हम इस कंपनी की बोनस हिस्ट्री भी देख लेते हैं। इसने 2014 में 1:1 के रेशो में बोनस शेयर दिया है। अब हम इस कंपनी की डिविडेंड हिस्ट्री भी देख लेते हैं। ये 2011 से लगातार डिविडेंड देती आ रही है और लास्ट फाइनेंशियल ईयर में इसने 40 पैसे का डिविडेंड दिया है। अब हम इस कंपनी के एनुअल रिजल्ट भी देख लेते हैं, जो कि इन करोड़ में है। सबसे पहले सेल मार्च 18 में 90 करोड़, मार्च 19 में 112 करोड़, मार्च 20 में 128 करोड़, मार्च 21 में 129 करोड़, मार्च 22 में 250 करोड़। ग्रॉस प्रॉफिट देखें तो मार्च 18 में 30 करोड़, मार्च 19 में 26 करोड़, मार्च 20 में 30 करोड़, मार्च 21 में 46 करोड़, मार्च 22 में 59 करोड़। और EPS देखें तो मार्च 18 में 1 रुपी 91 पैसा, मार्च 19 में 1 रुपी 62 पैसा, मार्च 20 में 0.97 पैसा, मार्च 21 में 3 रुपी 25 पैसा, मार्च 22 में 3 रुपी 97 पैसा। लास्ट 3 फाइनेंशियल ईयर में देखें तो सेल में, ग्रॉस प्रॉफिट और EPS में भी अच्छी ग्रोथ है। अब हम इस कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट भी देख लेते हैं जो कि इन करोड़ में है। सबसे पहले सेल जून 21 में 41 करोड़, सितंबर 21 में 59 करोड़, दिसंबर 21 में 78 करोड़, मार्च 22 में 70 करोड़, जून 22 में 60 करोड़। और ग्रॉस प्रॉफिट देखें तो जून 21 में 9 करोड़, सितंबर 21 में 14 करोड़, दिसंबर 21 में 21 करोड़, मार्च 22 में 12 करोड़ और जून 22 में 14 करोड़। और EPS देखें तो जून 21 में 0.64 रुपीज़, सितंबर 21 में 0.93 रुपीज़, दिसंबर 21 में 1.42 रुपीज़, मार्च 22 में 0.98 रुपीज़, जून 22 में 1 रुपीज़ 03 पैसा। आप देख सकते हैं कि लास्ट क्वार्टर से इस क्वार्टर में सेल में कमी आई है, मगर लास्ट फाइनेंशियल ईयर इसी क्वार्टर से कंपैरिजन करें तो सेल में भी अच्छी ग्रोथ है। और ग्रॉस प्रॉफिट देखें तो लास्ट क्वार्टर से और लास्ट फाइनेंशियल ईयर के इसी क्वार्टर से कंपैरिजन करें तो ग्रॉस प्रॉफिट में अच्छी ग्रोथ है। और EPS में भी देखें तो लास्ट क्वार्टर से और लास्ट फाइनेंशियल ईयर के इसी क्वार्टर से कंपैरिजन करें तो EPS में भी अच्छी ग्रोथ है। इस कंपनी में जिस प्रकार से प्रमोटर और बड़े बड़े इन्वेस्टर्स ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है और इस कंपनी का बिजनेस मॉडल है, इसमें इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करके लाइक बटन को प्रेस करें। Thank you.